दिल्ली चुनाव में बीजेपी की हार के बाद से लगातार पार्टी की नीतियों को लेकर सवाल उठाया जा रहा है। जहां सहयोगी उसे संभल कर रहने की सलाह दे रहे हैं, तो वहीं अब बीजेपी को नई जान देने वाले RSS के नेता भी आंख दिखाने लगे हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने बीजेपी को ऐसी नसीहत दे डाली है जो पार्टी के लिए फसीहत की वजह बन सकती है। दिल्ली में बीजेपी क्यों हारी? पीएम मोदी का संयोग और प्रयोग क्यों नहीं काम आया? आखिर कहां चूक हो गई कि बीजेपी सत्ता से कोसों दूर हो गई? यही सवाल उठाकर बीजेपी के नेता पार्टी आलाकमान को घेर रहे हैं। अब जब ताली कप्तान को मिलती है तो जाहिर है हार पर गाली भी कप्तान को ही मिलेगी। लेकिन सवाल केवल बीजेपी के नेता नहीं बल्कि अब तो संघ भी उठाने लगा है। RSS ने बीजेपी को आत्ममंथन की सलाह तक दे डाली है। RSS के नेता और विचारक इंद्रेश कुमार ने कहा कि दिल्ली चुनाव परिणाम के बाद बिना किसी शर्त के आम आदमी पार्टी को बधाई देनी चाहिए और बीजेपी को इस रिजल्ट के बाद आत्ममंथन करने की जरूरत है। RSS नेता ने कहा कि उम्मीद है कि बीजेपी जैसी पार्टी आत्ममंथन कर आगे बढ़ने का प्रयास करेगी। वहीं उन्होंने सलाह दी कि चुनावों में मिली हार और जीत को युद्ध भूमि के बजाय खेल के मैदान की तरह सभी पार्टी को एक दूसरे के प्रति व्यवहार करना चाहिए। RSS की ये नसीहत बीजेपी के लिए बड़ी मुसीबत बन सकती है, क्योंकि पार्टी के नेता भी नीतियों को लेकर सवाल उठा रहे हैं। कई नेताओं का मानना है कि बीजेपी ने अब चुनाव को चुनाव की तरह देखना बंद कर दिया है। वो इसे युद्ध की तरह से लेती है और चुनावी क्षेत्र में उतरती है। इसी वजह से उसकी हार होती है। नेताओं का तो ये तक कहना है कि राष्ट्रवाद के अलावा हमें दूसरे मुद्दों पर भी ध्यान देना चाहिए। बीजेपी नेताओं के बयान के बीच अब RSS ने भी ऐसी ही नसीहत दे डाली है। देखना है कि बीजेपी इस नसीहत को सुनती है या नहीं। DB Live की रिपोर्ट।